बॉलीवुड कपल्स के लिस्ट में शामिल हो रहे कैटरीना कैफ और विक्की कौशल की शादी एक अलग जगह राजस्थान में हो रही है। फोर्ट की मान्यता क्या है, फोर्ट से जुड़े हुए खास मंदिर पर हम आप पहुंचे हैं। चौथ का माता मंदिर है ये बरवाड़ा में, जहां पर आपको बता दें कि सबसे सीधी तस्वीर, ये इकलौती ऐसी तस्वीर आप देख पाएंगे जहां से पूरा जो महल है जहां पर विक्की कौशल कटरीना की शादी हो रही है वो आपको देख पाएगी तस्वीरों के जरिए। ये पूरा जो कई गाँवों से घिरा हुआ कस्बा है, आप देख पाएंगे कि एक अलग कोने में तालाब के किनारे ये फोर्ट बना हुआ है। हालांकि 700 साल पुराना ये फोर्ट है और जिस मंदिर में हम मौजूद हैं ये मंदिर भी 700 साल पुराना मंदिर है। मंदिर की क्या खासियतें हैं और यहाँ पर शादियों की क्या मान्यताएं हैं, इसकी जानकारी लेंगे यहाँ पर मौजूद जो पुजारी हैं उन लोगों से और जानेंगे कि आखिर विक्की और कैटरीना की शादी का संबंध इस मंदिर से सीधे सीधे कैसे हो सकता है। अपने साथ पुजारी सैनी मौजूद हैं। आप ये बताइए कि सबसे पहले तो मंदिर कितना पुराना है, मंदिर की क्या मान्यताएं हैं, खासियत है?
जो chauth mata mandir है ये करीब 600 साल पुराना है और 600 साल पहले यहाँ के जो दरबार हुआ करते थे राजा भीम सिंह जी, उन्होंने उनके द्वारा यहाँ स्थापना की गई और ये एक तात्काल मूर्ति है। और यह जो गढ़ है ये करीबन 700 साल पुराना, लगभग लगभग दोनों का एक ही टाइम है, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। बाकी जो यहाँ के दरबार हुआ करते थे भीम सिंह जी, उनके द्वारा इस गढ़ की स्थापना की गई थी। बाकी मंदिर की स्थापना उनके द्वारा की गई थी।
अच्छा, लेकिन शादियों को लेकर यहाँ पे कुछ अलग कहानियाँ हम लोगों ने सुनी है कि जो भी शादी करता है आसपास इस इलाके में उन्हें मंदिर आना ही रहता है, तो उसका क्या मान्यता है, वो क्या कहानी है?
देखिए, अगर देखा जाए तो आसपास के यहाँ के जितने भी क्षेत्र या गांव है वहाँ से जो नवविवाहिता जोड़ा होता है वो यहाँ ढोक देने आता ही आता है और आना भी चाहिए। जब तक यहाँ नहीं आता, जब तक यहाँ शादी मान्य नहीं होती है। यहाँ पे जितनी भी शादियाँ होती है वो यहाँ पे ढोक देने आते ही आते हैं।
धोख देने से यहाँ पे मतलब था कि आशीर्वाद लेने आते हैं, लेकिन मैं ये जानना चाहूँगी कि अब विक्की कौशल और कटरीना अगर मान लीजिए यहाँ आएंगे या नहीं आएंगे, ऐसी कोई आपको सूचना मिली है?
अभी तक कोई सूचना नहीं मिली है, लेकिन उनको यहाँ पे आना चाहिए, आशीर्वाद लेने आना चाहिए, लेकिन अभी तक हमारे पास कोई सूचना नहीं आई है यहाँ पे।
अच्छा, नहीं आई है। लग, क्या कहते हैं अगर आशीर्वाद जो लेने नहीं आते हैं उनके साथ क्या होता है, क्योंकि गांव वालों ने तो कई अलग अलग कहानियां हमें बताई हैं।
अगर देखो, अगर मानने को देखा जाए तो आशीर्वाद नहीं लेंगे तो हो सकता है कि संबंध ज़्यादा लंबे टाइम तक रहे कि नहीं रहे, ये बात की बात है। अगर किस्मत हुई तो रह भी सकता है, बाकी यहाँ पे तो आना ही आना चाहिए उन लोगों को।
तो ये माता जी का मतलब आशीर्वाद होता है कि अगर आप आएंगे दर्शन करने शादी के तुरंत बाद तो फिर
देखो, अगर यहाँ पे अगर आप शादी कर रहे हो तो अगर जो यहाँ की मान्यता मान्यता जो चीज़ है, अगर उसके आप दर्शन नहीं करोगे, आशीर्वाद नहीं लोगे तो मायने नहीं रखती फिर वो शादी।